नमस्कार दोस्तो, हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चमतकारी पतियों के विशे के बारे में बताऊंगा दोस्तो यदि आप इन पतियों को सिर्फ चार दिन हमारे द्वारा बताएगे विदी से दही में मिलाकर खा लेते हैं, तो दोस्तो आपको चमतकारी रिजेल्ट दिखाई देगा, दोस्तो सुकर रोग, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मुटापा, हड़ियों की कमजोरी, सरी दर्द और दिल की बिमार्यों में ये बहुत अलेक फाईदमन्द हैं, तो चलि दोस्तो आपको बताते हैं इन पतियों के बारे में, दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिन पतियों की बात कर रहे हैं, वह पतिया हैं दोस्तो चने की पतियां, दोस्तो चने की कौमल, मुलायन और छोटी पतियों का सेवन करके आप अपनी सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तो इन पतियों में विबिन प्रकार के पोसकता तो पाएज आते हैं, दोस्तो इन में प्रोटीन, कार् हाइट्रेट, डाइटरी फाइबर के अलावा आइरन और कैल्सियम दिभरपूर मातरा में पाये जाते हैं दोस्तो बस आपने करना क्या है इन पतियों का सेवन हमारे दवारा बताए के विदी से करना है और यदि आप इस त्रहें से इनका सेवन करेंगी तो दोस्तो आपके स्रीर की इम्म्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी और आपके स्रीर की बहुत सारी छोटी मोटी बीमारियों का इलाज हो जाएगा सर्दे खांसी और छाती में जमाकफ बाहर निकल जाएगा दोस्तो यदि आपको डाइबटीज की बीमारी है तो डाइबटीज की लोगों के लिए तो ये चने की पतियां और भी अधिक चमतकारी है क्योंकि इसमें मौझो डाइटरी फाइबर और प्रोटीन पाचन सक्ती को मजबूत बनाता है मेटेबलिजम को बुष्ट करता है और क्रेमिंग कंट्रोल करने में मदद करता है जिससे कि आपका बलड सुगर हमेशा कंट्रोल में बन रहता है और आपको इस डाइबटीस की बीमारी के परिसानी का सामना नहीं करना पड़ता और आप इस डाइबटीस की बीमारी से होने वाली बीमारियों से भी होने वाले कॉम्प्लिकेशन से भी बचे रहते हैं दोस्तों यदि आप इन चने की पतियों का सेवन हर रोज करेंगे तो इससे आपके सरीर की immunity मजबूत होती हैं कमजोर immunity में viral बीमारियों के साथ सत संकर्मन की चपेट में आने का खतरा भी बहुत अधिक रहता हैं ऐसे में चने की पतियां आपके सरीर की रोग प्रत्रोदक सम्ता को मजबूत बनाती हैं इन में मुझूद एंटोक्सिंड और पोसक तत्तव आपकी immunity को मजबूत बनाती हैं जिससे कि आपका सरीर बहुत त्रहें की बीमारियों से लटने की सम्ता आपके सरीर के अंदर हा जाती हैं दोस्तो यदि आप इन चने की पतियों का सेवन हर रोज करेंगे तो इनसे आपका digestion मजबूत होगा और दोस्तो यदि आपका पाचनतंतर मजबूत होगा तो आपको पेट का कोई भी रोग कबज गैस और एसड़ी का सामना नहीं करना पड़ेगा और दोस्तो ये कबज गैस और एसड़ी हमारे सरीर की 101 से अधिक बीमारियों का कान बनती हैं दोस्तो इन चने की पतियों में फाइबर भी भरपूर मातरा में होता है जिससे आप इनका सेवन करके अपने वजन को कम कर सकते हैं दोस्तो चने की पतियों में आपकी स्किन को भी हेल्दी रखने के कोण मुझूत होते हैं दोस्तों ये आपकी anti-aging की तरहें काम करते हैं और आपके चहरे पर natural glow बना कर रखते हैं। दोस्तों जरी आपकी आँखों के रोषनी कमजोर हैं। आँखों के muscles को आपको मजबूती चाहिए तो जिससे कि आँखों के रोषनी बढ़ती हैं। То दोस्तों उसमें भी चैने की पतियां बहुत अधी कारगर हैं। आप इनकार प्रयोकर करके अपनी आँखों के muscles को दोस्तों यदि आपको खून की कमी है तब भी दोस्तों आप चने की पतियों का सियवन कर सकते हैं क्योंकि चने की पतियां आपके सरीर के अंदर खून बनाने की मसीन लगा दिती हैं जिससे कि आपको कभी भी आइरन की कमी के समस्या नहीं होती खून की कमी की कोई समस्या नही ये खून को सिर्फ बनाती ही नहीं है बलकि उसको पतला भी रखती हैं और खून को साप करने का काम भी करती हैं। दोस्तो ये आपके kolostrol level को सही करती हैं और जिससे कि आपको heart attack और heart blockade जैसे बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ता तो देखा दोस्तो कितनी चमतकारी है इन चने की पतियों का सेवन तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इनका सेवन करना कैसे हैं दोस्तो आपने क्या करना है ये चने की पतियों जैसे आप देख रहे हैं आपने इन चने की पतियों को लेना है दोस्तो आपने इनको धोकर अच्छी तरह से साफ कर लेना है इनको खाने के कुछ अन्य तरीके भी है मैं वो भी आपको बताता है दोस्तो पहले दो आप इन चने के पतियों को सुबह खाली पिट ऐसे ही चबा कर खासकते हैं आपने इनकी चने की कोमल पतिया, नोधी नोधी पतिया ही लेनी है आप इनको सुबे खाली पिट ऐसे ही चबा कर खा सकते हैं दोस्तों आप इनको सुबे खाली पिट चबा कर खा कर ओपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी सकते हैं दोस्तों आप इनको चटनी बना कर भी खा सकते हैं इन चने की पतियों को कूट लेना है, नोदी-नोदी पतियों को, जैसे कि हम ये कूट रहे हैं, आपने भी कुछ पतियों को ऐसे ही कूट लेना है, अब आपने इस जो ये कूटी आपने, जो ये लुगदी बनी, आपने इस लुगदी को दही में मिला देना है, और दही में अ आपके सरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी और आपके सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा। और वैसे भी हमें अपने सरीर को सवस्त रखने के लिए हरी पत्तेदार सबजियों का स्यमन करना चाहिए, यदि हम बिल्कुल सवस्त रहना चाहते हैं. और दोस्तों ये तो चने की पतिया हैं जो आपके सरीर के लिए एक निरोगी नुस्खे कीतने हैं काम करती हैं और आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करती हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वली वडियो की नोटिकेशन आती रहे धन्यवाद दोस्तों